बहुत से एक्षुली लोग मुझे ये पूछ रहे थे भई वो खत्रा डेंजरस जो राम गोपाल वर्मा की मुवी थी और वो लड़की दड्रैगन गल जो भी मुवी नाम है उस मुवी का उसका अपडेट कब आएगा मैं आपको ये बता दू अभी तीन दिन पहले इसने एक के मामले में क्या कहना है तो भाई इसके बारे में तो छोड़ दो वह बेवजा ही वह काश्मीर फाइल भूल भूलया टू या फिर आरारा उनको टार्गेट कर रहा था मतलब उसका दिमाग आलिया भट से भी कितना कम है इससे समझ में आता है बेवजा पीएम को ये करना अ यह कुछ अलगी जवाब पर जवाब दे रहा है इसके इसका ओटीटी का जो अपडेट है इसके दो तीन ओटीटी यह कोई बताएगा नहीं आपको यह कोई भी यूटूबर फ्यूज के लिए बहुत से लोग कुछ कर रहे है इनकी जो लड़की ओटीटी है और वो जो क्य अपडेट नहीं आई है एक्चुली है मतलब राम गोपाल वर्मा के यूटूब चानल बोलो या जो भी उसका इंस्टा अकाउंट बोलो या जहां पे भी ऐसे कहीं पे भी इन्होंने अपडेट नहीं दी है लेकिन एक लेटेस्स रिपोर्ट मुझे एक एक दो आवर पहले जो मिली है वह कि वह जो डेंजरस खत्रा डेंजरस जो है वह जीफाए पर आ सकती है 6 ओक्टोबर को यह दोस्तों मुझे इतना याद है कि लड़की और वह जो खत्रा डेंजरस है वह ऑक्टोबर को आईगी मैंने यह पहले ही याद करो मैंने जो वीडियो बनाया था आपक और जो लड़की का OTT उन्होंने बोला है कि लड़की और ड्रैगन गर्ल वह 15 अक्टोबर को देर इस पॉसिबिलिटी कि वह जीफाए पर वह भी जीफाए के साथ ही आएगी मतलब जीफाए के साथ ही इसका डील है बड़ यह इन्होंने क्या लिखा है देर विल बी पॉसि लेकिन आपको डेट्स दे दी मैंने दोनों भी मूवी तो पॉसिबिलिटी है अब अगर ऐसी अपडेट आई है तो शायद हो सकता है कि यह इसी दिन पर आए और आप लोग जानते हो OTT के रिलीज डेट में कभी भी जूट नहीं बोलता हो जब तक अपडेट नहीं आती है तो जो अपडेट आई है अब यह मुझे नहीं पता है कि यह ओफिशियल कर देंगे शाम तक यह राम गोपल वर्मा भी अपने इंस्टा पर डालेगा या नहीं मुझे पता नहीं है लेकिन जो अपडेट आई है मुझे लगा मैं आपके साथ शेयर करू क्योंकि बताना मेर काम है चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो कर लीजे दोस्तो थैंक यू